जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को बताएंगे कि साल 2022 में 14 जुलाई से सावन का महीना शुरू हो रहा है। तो 14 जुलाई से सावन का महीना शुरू होकर 12 अगस्त तक सावन का महीना रहेगा। तो इस दौरान आपको भूल कर भी नहीं करने चाहिए कुछ ऐसे कार्य। अगर आप इन कार्यों को करते हैं तो भगवान भोलेनाथ नाराज हो जाएंगे और भगवान भोलेनाथ भगवान शिव की कृपा से आप वंचित रह सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि सावन के महीने में कौन से कार्य करने चाहिए और कौन से कार्य नहीं करने चाहिए। सावन महीने के नियम के बारे में हम जानकारी देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। दोस्तों, हिंदू धर्म में सावन का महीना बेहद पवित्र माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस महीने में भोलेनाथ की पूजा करने से उनकी विशेष कृपा प्राप्त होती है। आपको बता दें कि सावन का महीना भोलेनाथ को बहुत प्रिय है। कुछ लोग इस महीने में सावन सोमवार का व्रत भी रखते हैं। सावन का महीना कुमारी कन्याओं के लिए बहुत ही खास होता है। ऐसा कहा जाता है कि यदि कुमारी कन्याएं इस महीने में श्रद्धापूर्वक भोलेनाथ की पूजा करें तो उन्हें मनचाहा वर प्राप्त हो सकता है। यदि आप भी इस महीने में भोलेनाथ को प्रसन्न करने की सोच रहे हैं तो उससे पहले सावन के महीने में कौन-कौन सी चीज़ें नहीं करनी चाहिए, कौन-कौन से कार्य नहीं करनी चाहिए, उसकी जानकारी आपको जरूर होनी चाहिए। तो चलिए जानते हैं कि सावन के महीने में क्या ना करें। सावन के महीने में भूल कर भी शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से भोलेनाथ नाराज हो सकते हैं। साथ ही साथ सावन के महीने में प्याज, लहसुन, मूली, बैंगन और अदरक खाना वर्जित होता है। ऐसा माना जाता है कि ये सारी चीजें अशुद्ध होती है। सावन के महीने में भूल कर भी मांसाहारी चीजों का सेवन ना करें। सावन के महीने में सोमवार का व्रत अवश्य करें। व्रत को बीच में ना तोड़े। ऐसा करने से भोलेनाथ बहुत जल्द नाराज हो सकते हैं। अगर आप पूरे दिन का व्रत नहीं रख पा रहे हैं तो आप फलाहार रखें। फलाहार से भी नहीं हो सकता तो आप सेंधे नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसे फलाहारी नमक के नाम से भी जाना जाता है। संभव हो तो सावन के महीने में ना तो दाढ़ी बनवाएं और ना ही बाल कटवाएं। सावन के महीने में कभी भी घर में वाद विवाद नहीं करें, दूसरों की निंदा ना करें, लड़ाई झगड़े से हमेशा दूर रहें। बात करें कि सावन के महीने में क्या करना चाहिए तो दोस्तों सावन के महीने में सोमवार का व्रत अवश्य करना है आपको। सावन के महीने में भोलेनाथ की पूजा अवश्य करनी चाहिए। अगर संभव ना हो पूरे विधि विधान से पूजा करना तो बस भोलेनाथ को एक लोटे जल से आप खुश कर सकते हैं। सोमवार का व्रत करने वाले लोगों को महामृत्युंजय मंत्र का जाप कम से कम 108 बार करना चाहिए। भगवान शिव के ऊपर जलाभिषेक करते वक्त ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप अवश्य करें। शिवलिंग पर बेलपत्र, दूध, दही, घी, शहद, गंगाजल का पंचामृत बनाकर अभिषेक करें। हिंदू धर्म में रुद्राक्ष बेहद पवित्र माना जाता है। इस महीने में रुद्राक्ष धारण करना बहुत ही अच्छा माना गया है। सावन में सोमवार व्रत करें तो आप सोमवार व्रत की कथा का श्रवण अवश्य करें। साथ ही साथ सावन के महीने में सुहागिन महिलाओं को मंगला गौरी का व्रत अवश्य करना चाहिए। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.